अगर आपको सुबह के नाश्ते में समझ ना आए कि क्या बनाया जाए तो आपके घर में जो भी Bread पड़े हुए हो तो उससे आप सुबह का नाश्ता जल्दी से बना सकते हो। तो मैंने दस Bread लिए हैं तो इनको अब हम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और इसको हमने मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। इसके Bread क्रम्स बना लेने हैं। तो ये देखिए गाइस, मैंने Bread क्रम्स बना लिए हैं और इसको मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और अब इसके अंदर मैंने कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेनी है और चॉप्ड जिंजर ऐड कर लिया है और गार्लिक ऐड कर लिया है और मैंने 50 ग्राम इसमें पनीर के पीस कट करके डाल दिए हैं और कटी हुई हरी सब्जियां आप इसमें डाल सकते हैं। आप कोई भी सब्जियां इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज डाला है और इसके अंदर मैंने कटी हुई हरी धनिया की पत्तियां ऐड कर ली है और इसमें मैंने बेसन ऐड कर लिया है और इसके बाद इसमें अजवाइन ऐड करेंगे, काली मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे और हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे और चाट मसाला ऐड कर लेंगे और थोड़ी सी जीरा ऐड कर लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेना और इसमें थोड़ा सा दही मिला लेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि यह एक डो के रूप में तैयार हो। तो ये देखिए गाइस, इसका डो बन चुका है। अब हम इसकी चार लोइयाँ बनाएंगे। लोइयाँ ना ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए ना ज़्यादा छोटी होनी चाहिए, एकदम मीडियम साइज़ की लोइयाँ हमें तैयार करनी है। तो ये देखिए गाइस, मैंने चार लोइयाँ बना ली है। अब इसकी हमने चार रोटियाँ बनानी है। तो सबसे पहले मैंने पैन में बटर स्प्रेड कर लिया है और इसके बाद अब मैंने हल्के हल्के हाथों से चार रोटियां तैयार कर लेनी है। रोटियां ज़्यादा बड़ी भी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा छोटी भी नहीं होनी चाहिए, एकदम मीडियम साइज़ की रोटी बनानी है हमने, ठीक इसी तरीके की। तो अब मैंने पैन में इसको डाल दिया है और इसको हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाना है। तो इसको आपने बिल्कुल पेशेंस से पकाना है और एक साइड जब यह अच्छे से पक जाए तब इसको पलट लीजिए। और गैस की फ्लेम का आपने ध्यान रखना है, कभी आप मीडियम रखिए तो कभी हाई रखिए।
तो ये देखिए गाइस, हमारे Bread snacks बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इनको सर्व कर लेंगे। तो मैंने प्लेट में इनको बारी बारी करके इसमें डाल दिया है। अब हम इनको सॉस के साथ सर्व करेंगे। तो ये देखिए गाइस, मैंने बीच में सॉस रख ली है। तो अब मैं बीच से तोड़कर भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइस, कितने अच्छे से पक गए हैं। और टेस्ट चेक करके भी बताती हूँ कि यह कैसे बने हैं। हम्म बहुत अच्छे बने हैं गाइस। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.